Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए bsc 2nd year botany का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, कुल Brassicaceae, family Brassicaceae. अब हम इसका वर्गीकृत स्थिति देखेंगे, सिस्टमेटिक पोजीशन। बेंथम एवं हुकर के अनुसार बेंथम एवं हुकर ने इसे इस प्रकार से वर्गीकृत किया। प्रभाग डिवीजन, फेनरोगेम्स समूह ग्रुप, डाइकोटिलिडेन्स वर्ग क्लास पॉलीपेटली, श्रेणी सीरीज थैलिमीफ्लोरी, गण ऑर्डर पेराइटेल्स, कुल family cruciferae. Brassicaceae को ही cruciferae भी कहते हैं। अब देखेंगे विभेदक लक्षण। फर्स्ट नंबर पे है वितरण डिस्ट्रीब्यूशन। इस कुल के अंतर्गत 375 वंश और 3200 जातियां सम्मिलित है, जो कि वितरण की दृष्टि से सर्वव्यापी है। जो कुल Brassicaceae है, इसके अंतर्गत इसके अंदर 375 वंश हैं और 3200 जातियां हैं, जो कि सर्वव्यापी है, सभी जगह हैं। कुछ पौधे जलीय भी होते हैं, मतलब कुछ प्लांट्स हैं जो जल में उगते हैं, पानी में उगते हैं। उदाहरण नास्टर्सियम ऑफिसिनेल, नास्टर्सियम ऑफिसिनेल। अब सेकेंड नंबर पे देखेंगे स्वभाव, habit. ये प्रायः एक वर्षीय शाक के रूप में होते हैं, मतलब इनका जीवन काल एक वर्ष का होता है और ये शाक के रूप में होते हैं। कुछ पौधे बहुवर्षीय भी होते हैं। कुछ प्लांट्स हैं इसके अंतर्गत जो कि बहुवर्षीय होते हैं, एक साल से अधिक इनका जीवन काल होता है। उदाहरण फेरिस्टिया हैमिल्टोनाई। अब थर्ड नंबर पे देखेंगे जड़, रूट। अधिकांश पौधों में मूसला जड़ें टॉप रूट्स पाई जाती है। जो Brassicaceae कुल है, इसके अंतर्गत बहुत सारे पौधे हैं जिनमें मूसला जड़ें पाई जाती है। कुछ पौधों की जड़ें भोजन संग्रह के कारण कंदित हो जाती है। कंदित हो जाना मतलब उनकी जड़ें फूल जाती है। उदाहरण के लिए है मूली, सलजम आदि। जो मूली सलजम है वो क्या है, जड़ें हैं और वो भोजन संग्रह करते हैं, भोजन को इकट्ठा करते हैं, इस वजह से फूल जाते हैं, कंदित हो जाते हैं। अब आगे देखेंगे फोर्थ नंबर तना, स्टेम। तना शाकीय, शाखित, ऊर्ध्व व बेलनाकार होता है। तने पर पर्व एवं पर्व संधियां स्पष्ट रूप से दिखाई देती है।
अब देखेंगे फिफ्थ नंबर, पत्ती, लीव। पत्तियां सरल, एकांतर, अनुपत्र रहित, प्रायः पक्षवत, विच्छेदित, संवृत एवं जालिकावत शिराविन्यास युक्त होती है। पत्तियों पर प्रायः रोम उपस्थित होते हैं। रोम क्या काम करता है? कोशिका की मदद से पानी को खींचने का काम करता है। अब आगे देखते हैं पुष्पक्रम। यह रेसिमोज, कोरिम्बोज, रेसिम या कोरिम्ब के रूप में होता है। किसका पुष्पक्रम? कुल brassicaceae का। अब आगे देखेंगे सेवेंथ नंबर, पुष्प, फ्लावर। सपत्र रहित, सवृंत, प्रायः त्रिज्या सम्मित एवं कभी-कभी एक व्यास सम्मित, जैसे कैंडी टफ्ट में द्विलिंगी जायांगाधर, पूर्ण तथा डाई अथवा टेट्रामेयर सॉरी टेट्रामेसर होते हैं। एट नंबर पे देखेंगे बाह्य दलपुंज, कैलेक्स। बाह्य दलपुंज की संख्या, जो बाहर के दल होते हैं फ्लावर्स के, उसकी संख्या क्या होती है इसमें? चार, जो कि स्वतंत्र, एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, बाह्य दलीय होते हैं। ये दो, दो धन दो के दो चक्रों में होते हैं। बाह्य दल विन्यास कोरछादी होता है। अब देखेंगे नौवां नंबर, दलपुंज, कोरोला। दलों की संख्या चार होती है। जो बाह्य दलपुंज होते हैं वो भी चार होते हैं और दलों की संख्या भी चार होती है, जो कि दो धन दो के दो चक्रों में व्यवस्थित होते हैं। दल बाह्य दलों के एकांतर क्रम में व्यवस्थित होते हैं। ये पृथक दलीय होते हैं। ये दल एक क्रॉस के रूप में व्यवस्थित होते हैं। प्रत्येक दल में एक निचला संकरा नखर एवं ऊपरी चौड़ी बाहु होती है। दलों के इस प्रकार के विन्यास को क्रूसीफॉर्म विन्यास कहते हैं तथा इस प्रकार के कोरोला को क्रूसीफॉर्म कोरोला कहा जाता है। यह इस कुल का अत्यंत महत्वपूर्ण चारित्रिक लक्षण है। पुष्पदल कोरस्पर्शी प्रकार में विन्यसित रहते हैं।
अब अगला देखेंगे दसवां नंबर पुमंग। पुंकेसर संख्या में छह होते हैं। cruciferae के जो फ्लावर्स होते हैं उनमें पुंकेसर संख्या में कितने होते हैं? छह। ये स्वतंत्र होते हैं, मतलब एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं, अलग-अलग होते हैं तथा दो धन चार के दो चक्रों में व्यवस्थित होते हैं। बाहरी चक्र के दो पुंकेसर छोटे होते हैं, जबकि आंतरिक चक्र के आंतरिक चक्र के चार पुंकेसर अपेक्षाकृत लंबे होते हैं। इस अवस्था को चतुर्दीर्घी कहते हैं। यह इस कुल का लाक्षणिक गुण है। परागकोश आधार लग्न, द्विकोष्ठीय तथा अंत अंतर्मुखी होते हैं। ग्यारहवां नंबर पे देखेंगे जायांग। जायांग द्विअंडपी, युक्तांडपी, ऊर्ध्ववर्ती अंडाशय। अंडाशय प्रारंभ में एक कोष्ठीय होता है, किंतु झूठे सेप्टम बन जाने के कारण द्विकोष्ठीय हो जाता है। झूठे सेप्टम को रेप्लम कहते हैं। बीजांडन्यास भित्ति लग्न। प्रत्येक जरायु पर दो अथवा दो से अधिक बीजांड होते हैं। वर्तिका छोटी होती है जिस पर द्विपालवित वर्तिकाग्र पाई जाती है। अब देखेंगे बारहवां नंबर फल, फ्रूट। फल कैप्सूल पॉड के रूप में होता है जिसे सिलिक्युआ या सिलिक्यूला कहते हैं। अब देखेंगे कुल का आर्थिक महत्व। जो Brassicaceae कुल है उसका आर्थिक महत्व जानेंगे। Economic importance of the family. First number पे है भोजन के लिए उपयोगी पौधे। जो इस कुल में आते हैं, जो जो पौधे वो भोजन के रूप में कौन-कौन से पौधे हैं अभी जानेंगे। फर्स्ट नंबर पे है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को सब्जी बनाकर खाया जाता है। सेकेंड नंबर पे है फूल गोभी। फूल गोभी को भी सब्जी बनाकर खाया जाता है। थर्ड नंबर पे है गांठ गोभी, इसे भी सब्जी के रूप में उपयोग किया जाता है। अब है फोर्थ नंबर पर मूली। ये जितने हैं पत्ता गोभी से लेकर मूली तक, इन्हें सब्जी के रूप में उपयोग किया जाता है। अब देखेंगे फिफ्थ नंबर पे है पीली सरसों, सिक्स नंबर पे है काली सरसों, सेवेंथ नंबर पे है सफ़ेद सरसों, एट नंबर पे है राई। इनका उपयोग तेल एवं खली प्राप्त करने में करते हैं।
अब अगला देखेंगे सेकेंड नंबर, औषधीय पौधे, मेडिसिनल प्लांट्स, जिससे दवाइयाँ बनाई जाती है। कौन-कौन से पौधे हैं देखते हैं। फर्स्ट नंबर पे है ब्राह्मी साग। ब्राह्मी साग को साग बनाकर भी भाजी के रूप में भी उपयोग किया जाता है, ठीक है। बीज अस्थमा के उपचार में उपयोगी होते हैं। ब्राह्मी साग के जो बीज होते हैं वो अस्थमा के मेडिसिन बनाने में उपयोगी होते हैं। अब देखेंगे मेडिसिन का मतलब दवाई होता है। सेकेंड नंबर पे देखेंगे हलीम। पत्तियां व बीज यकृत रोगों के उपचार में काम आता है। हलीम, हलीम भी Brassicaceae family में है, Brassicaceae कुल में है। जो हलीम के पत्तियां व बीज हैं वह यकृत रोगों, जो जिसको लीवर का प्रॉब्लम है उसके दवाई मेडिसिन बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। अब देखेंगे थर्ड नंबर पे एरुका सटाइवा। इसके, इसमें यहाँ इसके होगा, ठीक है। बीजों का तेल जले एवं अन्य घावों के उपचार में उपयोगी होता है। जो छोटे-मोटे घाव होते हैं या फिर कहीं जल जाते हैं तो उसके दवाई के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। अब देखेंगे थर्ड नंबर शोभाकार पौधे, जो डेकोरेशन के लिए घरों में लगाया जाता है, वो कौन-कौन से पौधे हैं। फर्स्ट नंबर पे है वॉल फ्लावर, सेकंड नंबर पे है कैंडी टफ्ट। ये जो दो पौधे हैं कुल Brassicaceae के, इन्हें शोभा के लिए, सुंदरता बढ़ाने के लिए लगाया जाता है घरों पे, ठीक है। हमारा टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। Thank you.